वेलकम तो माई चैनल, पुकिंग वेरी इजी यूजरी ब्रेकफास्ट में हम सैंविचे बनाते हैं और रूटीन के वही सैंविचे बना बनाके हम बोल भी बचाते हैं सो आज हम बनाएंगे एक बहुत ही यूनीक एड कलरफुल सा पिन्विल सैंविच विदाउट अनी परदा डिले, लेट्स केट साटे पिन्विल सैंविच के लिए यहाँ पे जो हम ब्रेट यूज कर रहे हैं वो लार साइज है, जो सैंविच ब्रेट मार्केट में अवलेबल है यहाँ पे मैं उसी का यूज कर रही हूँ आप चाहें तो नॉर्मल साइज वाली प्रेट भी यूज कर सकते हैं सभी किनारों को मैंने कट कर लिया है अब हम फिलिक डेडी करेंगे उसके लिए यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज के बॉल डालू लिये हैं एक मैंने अनियन लिया है जिसे मैंने फाइनली चॉप किया है ग्रीन चिली डालेंगे और थोड़ी सी कॉरिंडर लिएज अब हम इसके अंदर थोड़ा सा काले मिश पाउडर एड़ करेंगे थोड़ा सा हम सॉल्ट एड़ करेंगे हलका सा मैंने रेड चिली भी डाली है अगर आप चाहें तो इससे स्किप कर सकते हैं तोड़ा सा यहां पे मैंने रो मैंगो पाउडर हमचूर पाउडर डाला है तोड़ा सा गरम मसाला एड़ किया है इन सभी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे पिन्विल सेंडविच के हमारी फिलिंग रेड़ी है सेंडविच को हम किसी फॉयल पेपर पे या फिर हम किसी क्लीन रैप पे भी बना सकते हैं ताकि जब हम इसे फ्रिज में सेट होने के लिए रखें तो यह अच्छे से रैप हो जाएगा इस लाइस पे मैंने बटर स्प्रेड किया है बटर हम रूम टेंपरेचर पे लेंगे ताकि वह अच्छे से इवनली स्प्रेड हो जाए थोड़ी से हम एगलिस मियोनीज अड़ करेंगे अगर आप मियोनीज नहीं खाते हैं तो आप डिफरेंट टाइप के सैंडविच स्प्रेड भी मार्केट में अवलेबल हैं आप उनका भी यूज़ कर सकते हैं थोड़ा सा चाट मसाला हम इसके उपर डारेंगे और ग्रेटी बीट रूट मैंने लिया है वो हम इसके उपर स्प्रेड कर देंगे बीट रूट से आपके सैंडविच का कलर बहुत ही अच्छा आएगा बीट रूट की जगे आप ग्रेटिट पनीर भी यूज़ कर सकते हैं अब हम नेक्स स्लाइस लेंगे और इसके उपर भी हम बटर अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे सैंड्विच में कोई भी चटनी स्प्रेड करने से पहले आप बटर जरूर डालें इससे ब्रेट सोगी नहीं होगी ग्रीन चटनी का वीडियो मैंने अप्लोड किया हुआ है आप चाहें तो चैनल पे देख सकते हैं और अब हम इस पे फिलिंग एक साइड पे प्लेस करेंगे और इसे रैप करेंगे कुछ इस तरह से और आप रोल बना के इसे फॉइल पेपर से रैप कर दीजिए अब हम इसे फ्रिज में 30 मिनट के लिए सेट होने के लिए रखेंगे अफ्र थर्टे मिनट अवर रोल इस रेड़ी नाओ वी विल काट इट बहुत ही अच्छे से ये पिन्विल सैंड्विच सेट हुआ है और ये देख सकते हैं आप सैंड्विच को आप दू तरीके से सर्व कर सकते हैं या तो आप इसको इसी फॉर्म में सर्व कर सकते हैं या फिर हम इसे रोस्ट करके भी सर्व कर सकते हैं रोस्ट करने के लिए हम एक पैन के अंदर थोड़ा सा बटर लेंगे और इसे मेल्ट होने देते हैं थोड़ा सा चिली पॉडर डालेंगे आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं अब हम इस पे सैंडविच को प्लेस करेंगे तोनों तरफ से हम इसको रोस्ट करेंगे ये देखे बहुत ही बढ़िया से संड्विच रोस्ट हुआ है if you like my video let me know in the comment section and also subscribe my channel thanks for watching